कि भविश्यवाणी से डिप्रेशन इसके बारे में आज हम बात्चीत करेंगे मेरा नाम है डॉक्टर दीपक्रेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा विशनमुक्टि तग्यों महाराष्ट्य में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ तो यह आपका स्वागत है एक विक्ति पेशेंट मनकर मेरे पास में आया एप्रॉक्जमेटली 40 साल का हो और वो एकदम पूरा डिप्रेस था रो रहा था अभी जिन्दगी में तो कुछ पढ़ा ही नहीं अभी तो मैं मरने वाला हूं इस तरह से वह वाक्य बोल रहा था खान प्रशने के चांसेश है नहीं अभी आमाश्या को आप मरने वाले हो उस दिन का अप बच गए तो फिर आप बच गए फिर कोई प्राब्लेम नहीं है और बचने की चांसे हैं नहीं अभी आमास चेको ते 14 दिन शे दिन हो गया कि उसने खाना फिना छोड़ दिया भी क्या हूंगा क्या ने में तो मरने वाला हूं उसने तो जा के अपनी विल बना दिया कि मेरे प्रापर्टी का किसका कैसा बटवारा करना चीह बच्चों का क्या पिर एक बीवान पॉलिसी निकलना के और मैं तो मरने वाला हो ऐसा ऊचिन चुने लगा मतलब खाना बिरना छोड़ दिया बहुत टेंशन और बेड़ पर ही रहने लगा हो मतलब छिदिन में ऐसा हो गया ह। मरने के पहले ही मरे जैसा हो गया हो और मेरे पास मैं आया है कि भई इसके गरवाले भी बोल रहे है कि भी देखो इसका क्या करना क्योंकि ये तो भविष्यवेट्टा ने बता दिया और अब इस पूरा डिप्रेस हो गया कि हम अपन मरने वाले है और अभी कुछ पड़ा ही न बहुष्यवेद्धा के पास में फिर अपन जाते हैं और बात्चित करते हैं उसके साथ में और फिर हम देखते हैं कि वह सच्ची बोलता हो सच्ची होता कि नहीं होता तो तो मैं उसके साथ में वह भविष्यवेद्धा के पास में चले गया उसको मेरा नाम बता है नहीं मैं क और बहुत 5-10 मिट इदर उदर से देखके फिर हो बोल रहा कि आपके पतनी की कोख बांदी है और अभी बच्चे आपको होने की कोई संभावना है नहीं मैं फिर अभी करना क्या उसका बोले उसके लिए आपको यग्य करना पड़ेगा फिर उसमें इतना ऐसा करना फलाना उसने बड़ी लिस्ट वगर दे दिया मैं वहां से फिर वह हमारा जो पेशेंटा उसको लेकर निकला आया मुझे दो बच्चे मेरे को पोता भी है और यह जो बता रहा है कि तुमको बच्चे होने वाली है नहीं मैं देखो क्या खोकला पन है तो मगर वो मानने को तहरी नहीं नहीं बोले वह आपके लिए नहीं होंगा मेरे लिए सच होने वाला है होता क्या है कि उसका जो चेतन मन है देखो हमको दो मने conscious mind सब conscious mind conscious mind मतलब तारकिक मस्तिष जो है logical mind वो conscious mind है एकाद एक्टी ने सुजाओ दिया suggestion दिया वो बहर से आ गया logic को उसको पड़ गया हो और logic को या conscious mind को क्यों पड़ गया हो क्योंकि उसने और कोई लोगों का सुना था कि यह जो भविश्य बेता है उसका भविश्य सच्च होता है जैसे उसका conscious mind उसके ऊपर यकिन करता है कि नहीं यह सच है तो वो conscious mind अंदर ड का स्पीकार कर लेता है अब लॉजिकल वाइंड वो उसनें अंदर लाल दिया उट सबकॉंशिस माइंड में टाल लिए उसक्सिस माइंड क्या है कि किसी के सुझाव में कोई शक्ति होती नहीं है हम उसके उपर हमारी विचारों द्वारा उसको शक्ति देते है तो हमारा जो तारकिक मस्ति जो है तारकिक माइंड जो है लॉजिकल माइंड जो है उसने देखना है कि यह कितना सही है कि इतना जूट है क्या साइंटिफिक है यह अन साइंटिफिक है नॉन साइंटिफिक है क् क्या जूट है कितने लोगों को हां बोला हुआ है ऐसा हुआ और हां हो गया हो ऐसा जैसा उसने भविश्य बोला था वैसा हो गया तो हर बात जब conscious mind से हम देखते हैं कोई भी चीज सुनते है और फिर उसका analysis करते हैं तो हमने देखना जी specially conscious mind जब emotionally high level पे होता है emotionally heightened level उस समय conscious mind को जो भी बोलाओ सीधा अंदर subconscious mind में घुच जाता है और वहाँ से subconscious mind अपना काम शुरू कर देता है अभी ये व्यक्ति जो है ये conscious mind से अंदर उसको जाने नहीं देता तो subconscious mind गाम नहीं करता था सबकॉंचे माइन में अपना काम तभी शुरू किया जब conscious mind में उसको अंदर जाने दिया कॉंचे में अंदर क्यों जाने दिया क्योंकि वह तार्किक मन जो है वह तार्किक लगाया उसने और लॉजिक से उसने वह accept कर लिया स्वीकार कर लिया तो ये ताकत है हमारे subconscious mind की और प्रावलंबु ने डिपेंड करता है तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर शेर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक्यू वेरी मच्छ